आज की वीडियो में हम देखेंगे Geography के importantquestions. पहला क्वेश्चन है, भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, किसने कहा था? ये परिभाषा किसकी है? ऑप्शन सी राइट है, वरेनियस की। क्वेश्चन नंबर सेकंड, सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? ऑप्शन ए राइट है, आठ ग्रह हैं। Question number three, Nix Olympia Columbus पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? ऑप्शन डी राइट है, मंगल ग्रह पर स्थित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए राइट है, सूर्य को। क्वेश्चन नंबर फाइव, सूर्य सदैव पूर्व में निकलता है क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इसलिए सूर्य सदैव पूर्व की ओर निकलता है। ऑप्शन ए राइट है। क्वेश्चन नंबर छः, एक ग्रह की अपने कक्ष से सूर्य से अधिकतम दूरी को क्या कहा जाता है? ऑप्शन बी राइट है, अपसौर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सात, सूर्य के धरातल का तापमान लगभग कितना होता है? ऑप्शन डी राइट है, छः हजार डिग्री सेल्सियस। क्वेश्चन नंबर आठ, सूर्य में काला धब्बा क्या है? ऑप्शन ए, सूर्य में एक बड़ा काला छेद है। ऑप्शन बी, दिन के दौरान धब्बे ऊर्जा के स्रोत होते हैं। ऑप्शन सी, धब्बे वह स्थान हैं जो प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ हैं। डी, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन सी राइट है, धब्बे वह स्थान हैं जो प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्न में से कौन सा एक तारा है? ऑप्शन डी राइट है, सूर्य। क्वेश्चन नंबर दस, सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है? ऑप्शन ए राइट है, eight point three. Question number ग्यारह, किस ग्रह को शाम का तारा कहा जाता है? ऑप्शन बी राइट है, शुक्र ग्रह को। क्वेश्चन नंबर बारह, पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह है? ऑप्शन बी राइट है, शुक्र।
क्वेश्चन नंबर तेरह, सबसे अधिक चमकने वाला ग्रह है। ऑप्शन ए राइट है शुक्र। क्वेश्चन नंबर चौदह, पृथ्वी के भ्रमण की गति है। ऑप्शन ए राइट है सत्ताईस किलोमीटर प्रति मिनट। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर किस महीने में होती है? ऑप्शन सी राइट है जुलाई महीने में। क्वेश्चन नंबर सोलह, ऋतुएं क्यों होती हैं? ऑप्शन बी राइट है पृथ्वी के सूर्य के चारों ओर परिभ्रमण के कारण ऋतुएं होती हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, दिन व रात होने का कारण है। ऑप्शन ए राइट है पृथ्वी का अपने अक्ष पर। ऑप्शन ए राइट है। क्वेश्चन नंबर अठारह, सूर्य से पृथ्वी की दूरी है। ऑप्शन ए राइट है एक सौ उनचास मिलियन किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान होती है। ऑप्शन बी राइट है भूमध्य रेखा पर। क्वेश्चन नंबर बीस, जब दिन और रात की अवधि बराबर होती है तो सूर्य को की, सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप सब कमेंट बॉक्स में बताइएगा।